सामने वाला तारीख क्यों कर रहा है इसको समझने के लिए बहुत बुद्धी नहीं चाहिए थोड़ी संवेधन शीनिता चाहिए अब हमारा तो राजनीती से कोई लेना देना नहीं है न जेवियों लेकिन हमने शिराम जनमुमी के अंदोलने काम कि चुनाओ के दिन जब आते हैं तो पता चलते हैं उदर से एक टोकरा आया फलों का हमने का ये फलों का टोकरा कौन दे गया अरे ना तुम मेरे सिश्यों ना मेरी भक्ति करते हो ना मेरी आज्याओं से चलते हो चुनाओ के दिनों में ये फलवल एक आया वो लेकर आमले का रस पान साथ बोतने रोज हमने का इतना आमला हमारे सारे आश्रम वाले भी रस पिएंगे तो ये समाप्त नी होगा तो ये कुकुरम उतने हैं बरसाती जब बारिश के दिन होते हैं तब ही उगाते हैं और जब बारिश बिदा हो जाती है तो ये गाएब हो जाते हैं गदे के सीम की तरह समझ में तो आता है अब वहां पर काम हो रहा था वहां हमारे गृंदावन ब्रज में पत्थरों को खनन वाले तोड़े जारे तोड़े जारे तोड़े जारे सादु वहां अनुषन करके बैट गये किसी सादु ने अपने उपर तेल डाल लिया कहा हम तो मर जाएंगे क्योंकि भगवान की निशानियां यह पहाडियां, मैंने का यह काम तो नहीं होना चाहिए, उन दिनों एक्सप्रेस वे नहीं बना था, और मैं अपनी गाड़ी लेके दिल्ली जा रही थे, पलवल से, तो रात को मेरी गाड़ी के आगे बड़े बड़े पत्थर लगा दिये, माफियां उने, और फिर एक मोटर साइकल से उतरा, उसने यहां मेरे वो खिड़की को दब-ब करके खुलवाया, मैंने शिशा खोली, तो मैंने का क्या है, खोपड़ी उड़ाओगे ना मेरी, मेरा शरीर चीनोंगे, शर्मनी आती, अपनी परंपरा, अपनी संस्कृती, उन सब को बेचने को तियार हो, पैसे के गिए, और मैंने जैसी उसकी आख में आख डालके यह बोला, उपटापट भागा मोटर साइकल पे बैठा, और 9, 2, 11 हो गया, चोथे दिन, हमारी वाजसलिग्राम का जो कार्यालिया है, वहां से फोन आया, दीदी मा, बड़े भारी डा दाता है, कह रहे हैं, हम करोडों रुपया दान करेंगे वाजसलिग्राम में, तो मैंने का पहले कभी देखा इनको, उले हमने तो नहीं देखा, मेरा शिश्य है वो, नहीं, तो फिर, मैंने का तुम्हें समझ नहीं है, बीना किसी रिष्टे नाते के, में हमारा प्रकल्प नहीं देखा, हमारे सेवा के काम को नहीं देखा, अटैची भरके वो नोट देने आया है, यानि वो खरीदने आया है, और ऐसे दान की हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, उसको कहो, उठके खड़ा और यहां से निकल जाओ,